करना है जो एक्स्ट्रा इसका होगा वो हमारे इसमें में आ जाएगा।
तो देखिए मुझे ये पार्सल रिसीव हुआ है और इसमें बहुत सारे आइटम हैं। अच्छा, मुझे भी यही लग रहा था कि मुझे इतने सारे गिफ्ट अचानक से कैसे मिल गए। और ये मेरा वीडियो मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि अब आप लोग शेयर करूँगी, अब आप लोग शेयर करूँगी, पर टाइम मुझे नहीं मिल पा रहा था। तो मुझे इस पर बहुत सुंदर सा रेड ड्रेस मिला था, साथ ही बहुत अच्छे स्विस ब्यूटी के लिप लाइनर मिले थे। अब आपको भी लग रहा था ना कि आरती कब हमें खोल कर बताए। और सारे प्रोडक्ट अमेज़ोन से अब कहाँ से कैसे रिसीव हुए हैं वो तो मुझे भी अभी भी नहीं पता है, तो मैं आप लोग को खुद बताऊंगी। तो आप हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अच्छा, कुछ लोग हमारा वीडियो नहीं देखते हैं, ये जो होता है, और फिर बोलते हैं कि आरती कि आपको कैसे मिला ये हमें भी बताइएगा, तो मैं सारी जानकारी आपको आगे बताती हूँ।
बता दूं कि मुझे बहुत सारे गिफ्ट रिसीव हुए हैं और रुकिए रुकिए कहाँ से आए, कैसे आए, किसने भेजे, वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आगे की वीडियो में दूंगी। सबसे पहले अगर मुझे कुछ मेकअप का आया है तो मैं सोच रही हूँ आपको थोड़ा सा लगा के पहन के बताऊँगी तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अभी आपको पता है कि वेलेंटाइन डे आ रहा है चौदह तारीख को, और उसके लिए अगर आप किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं तो आप क्या गिफ्ट कर सकते हैं, वैलेंटाइन डे में आप कैसे रेडी हो सकते हैं। तो सिंपल सा मैं आपको मेकअप दिखाऊंगी, जो कि मुझे रेड कलर का ड्रेस भी रिसीव हुआ है और कुछ और भी है मेकअप का जो कि बहुत लाइटली बहुत अच्छे लगने वाले हैं आप।
तो यहाँ पे देखिए ब्यूटी ब्लेंडर को अच्छे से हमने इस पर डैप कर लिया, क्योंकि सबसे पहले अगर आपको मेकअप करना है। अभी मैं अच्छा पूजा पाठ करके आई थी तो मेरा मन नहीं था कि मैं फेस फिर से वॉश करूँ, नहा के आई पूजा पाठ की, फिर मैंने कहा चलो आप लोग को वैलेंटाइन डे आ रहा है, वीडियो आप लोग से शेयर करना है। तो बस मैंने इस तरीके से मामा अर्थ का जो फेस था वो अच्छे से लगा लिया। अभी इस पर मेरा ऑयली स्किन नहीं है, अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आपको मॉइस्चराइजेशन लगाने की ज़रूरत नहीं है, पर मेरी थोड़ी सी डल स्किन है तो मैंने इस तरीके का ड्रेस पहना हुआ है, वो आगे की वीडियो में आप लोग से शेयर करूंगी। मैंने अच्छा सा मॉइस्चराइजेशन लगा लिया है, बहुत देर तक नहीं, मतलब एक दो मिनट तक।
फाइनल ड्रेस पहनकर आ गई हूँ और ये वही रेड है जो आपको दिखाया था, साथ ही और अच्छे से साइड में दिखा दूँगी, आप देख सकते हैं। तो अभी मेरा ये मेबलिन का fit fit me 220 foundation है जो कि मेरे सेट के अनुसार ठीक है, तो हम इसको देखेंगे। और ये सारे प्रोडक्ट जो मैं आज आपको फाउंडेशन से रिलेटेड या फेस पाउडर से रिलेटेड बताऊंगी वो सारे वाटर प्रूफ है, इसका जो ब्रांड है बहुत अच्छा है और लिंक भी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए हम तैयार होते हैं। और सबसे अच्छी इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है और इसको हम इस तरीके से ले लेंगे।
सबसे बड़ी बात होती है कि आपको जो आपका शेड होता है कि वो किस तरीके के हमारे फाउंडेशन जो है हमारी स्किन में मैच करेगा। तो ये नेचुरल है मतलब आई थिंक कि जो मेरे कलर के होंगे उनके ऊपर परफेक्ट मैच आएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अभी मैंने अच्छा सा मॉइस्चराइजेशन लगा लिया है और ये जो पानी में हमने पफ को डाल के रखा था, अच्छी तरीके से हमने इसका इस तरीके से पानी कर लिया है और ये हमारा पफ है। पहले हम लगाएँगे फाउंडेशन इस तरीके से। ये एकदम लाइट वेट फाउंडेशन है और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको बहुत ज़्यादा इसको मॉइस्चराइजेशन करना है और ये आपका फाउंडेशन लगभग केक ही नहीं होगा जो कई फाउंडेशन हो जाते हैं क्योंकि ये मेबलिन का फिटमी है टू ट्वेंटी है जो मेरा शेड है।
अच्छा तो मैं भी आपको बता दूँ कि आपको अगर फाउंडेशन लगाना है तो इस तरीके से आपको फिंगर की सहायता से डॉट डॉट करके ही लगाएँगे तो आपको परफेक्ट जाएगा। और आप अपनी स्किन टोन से एक परसेंट का थोड़ा सा लाइट लेते हैं क्योंकि ये फिर जब हम फाउंडेशन लगाते हैं ना तो अपनी स्किन पे ऑलमोस्ट हो जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा डार्क लेते हैं, वैसे मेरे फाउंडेशन के हिसाब से मुझे लगता है आई थिंक कि बेटर है, ठीक है, रिज़ल्ट है इसका। और इसको डैप डैप करके ही लगाना है। थोड़ा सा मैं आपको जल्दी जल्दी करके बता रही हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम कम था इस वजह से। और आप फटाफट आपको कैसे मेकअप करना है ये भी बता रही हूँ। अच्छा ये भी बता दूँ मैं आपको, अगर आप कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं तो आपको उसको नेक पे अप्लाई ज़रूर करना है, वरना फिर नेक अलग दिखेगा, हमारा फेस अलग दिखेगा, टोन हमारा क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट हो जाएगा। और ये जो फाउंडेशन है वो फुल कवरेज है, वाटर प्रूफ है, तो इसका hundred and one percent result आपको खुद ही मिल जाएगा। तो सारा लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पे मैंने ऑलमोस्ट लगा लिया है अपना। अच्छा मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी के सारे लिप लाइनर मंगाए थे। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, आरती जी आप इसका रिव्यू दीजिएगा, बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट है। और ये पूरे सेट्स आए हैं इस पर जो भी होता है पिंक ऑरेंज जो भी जो भी होते हैं। ये तो मेरा बहुत पुराना का लिपस्टिक है। तो यहाँ पे ये मैट इसका लिप लाइनर है, बट हाँ आप इसका लिपस्टिक भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैं आपको इस फाउंडेशन के फेस पाउडर के बाद लगा के दिखाऊंगी। तो ये लैक्मे का रोज़ ब्यूटी कॉम्पैक्ट है, जो कि बहुत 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 अच्छा है। ये वाटर प्रूफ है। आप अगर इसको लगा रहे हैं और आपकी स्किन ऑयली है या आप इसको गर्मियों के मौसम में यूज़ कर रहे हैं तो बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट आएगा। आपका जो हो जाता है ना, हमारा फेस काला पड़ जाता है, तो उससे आपका फेस काला नहीं पड़ेगा। साथ में आपको, आप अगर फाउंडेशन कुछ लगाते हैं तो आपको एकदम पसीना पसीना आता है, तो ये भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। और ये रोज़ पाउडर है, क्योंकि पिंक रोज़ पाउडर है, तो आपको बिल्कुल हल्का सा एक पिंक पिंक लाइट शेड देगा। आप मतलब एक नेचुरल अगर तैयार होना चाहते हैं, नेचुरल अगर मेकअप करना चाहते हैं, क्योंकि होता है यार दिन में ना ऐसा हैवी मेकअप नहीं किया जाता, नाइट में तो फिर भी चल जाता है। तो मेरा यहाँ पे देखिए मैंने लगा लिया है और हल्का सा ही आपको लग रहा होगा, पूरा कवरेज इसने दे दिया था, फुल कवरेज दिया है। दिन के हिसाब से मैंने ही मेकअप किया है। चलिए अब हम अच्छा सा कॉम कर लेते हैं यहाँ पे। तो अभी मेरा क्या है, हेयर वॉश दो तीन दिन हो गए हैं तो इसलिए हवा में बाल नहीं उड़ रहे हैं, तो इस तरीके से ही मैंने कर लिया। अब बाकी रह गया मेरा इयररिंग्स पहनना, तो इयररिंग्स बाद में पहनूंगी, इसके पहले मैं लग, पहन लगा लेती हूँ लिप लाइनर। और यहाँ पे कोई आ गया था तो मैंने कहा पहले मैं वीडियो शूट कर लूँ, फिर उसके बाद बात करती, क्योंकि अगर बीच से उठो ना तो फिर नहीं हो पाता है। तो पहले मैंने आउटलाइन इसी से बनाई थी। इसका पिगमेंटेशन जो है इसका स्मूथली आपकी लिप पे जा रहा होता है। आपको इसको ऐसे एक होता है ना कि जो अदर लिप लाइनर होती है, बट स्विस ब्यूटी की मैं कहूँगी कि बहुत अच्छा है ये। आप खुद ट्राई करेंगे। और जितने भी मैंने आज आपको प्रोडक्ट बताए वो सारे अफोर्डेबल प्राइस के हैं। स्विस ब्यूटी का पूरा अगर आप इसका डिब्बा लेते हैं वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस है, क्योंकि अगर प्रोडक्ट हम कोई भी यूज़ करें अपने फेस में तो वो हम अच्छे ही यूज़ करें, क्यों हम केमिकल वाले यूज़ करें। एक बार लो बार बार का तो पछताना ही नहीं। और इसके अगर बॉक्स की बात करूँ तो बहुत अच्छी बॉक्स में आई है, जो कि सेपरेट है, आपको यहाँ वहाँ रखने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको सफ़र में भी यूज़ कर सकते हैं और एक बार ले लो और फिर फ्री हो जाओ। और मैंने इसी की लिपस्टिक भी लगाई है, मैंने कहा मैं इसकी ट्राई करके बताती हूँ। साथ ही मैं सिंदूर लगा लेती हूँ। चलिए इयररिंग्स पहन लूँ, उसके बाद फिर आप लोगों से मिलती हूँ। और सारे लिंक आज के मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी एक एक करके, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। जो भी आज मैंने मेकअप किया है, ड्रेस पहना है, वो सारा का सारा मैंने अमेज़ोन से बाई किया हुआ है। अगर आप किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं इस वैलेंटाइन डे तो आप वहाँ पे ये जाके गिफ्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप अपने लिए वैलेंटाइन डे में इसलिए इस ऐसा तो तैयार हो ही सकते हैं। मैं यही कहना चाहूँगी, मैं परफेक्ट तो नहीं हुई हूँ, पर हाँ इतना हुई हूँ कि आप इतना मेकअप कर सकते हैं। अच्छा, सब कुछ रेडी होने के बाद अगर हमारे फुटवेयर ना हो, अच्छा सा सैंडल ना हो, तो फिर लगता है ना कि अधूरा अधूरा, हमने ऊपर से तो अच्छा तैयार हो लिया बट फुटवेयर ही नहीं है। तो बट मैंने फुटवेयर भी लिया हुआ है, सैंडल लिया हुआ है और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। और वन पीस मैंने ड्रेसेस ट्राई की थी और इसके साथ अगर आप ये हल्का सा हील हो, मुझे ज़्यादा हील पसंद नहीं है तो थोड़ा सा अच्छा लगता है, वरना स्लीपर वगैरह या कुछ और पहनो तो वो ज़्यादा अच्छा बेटर नहीं लगता है। तो उसकी डिज़ाइन बहुत अच्छी है, साथ में ये गोल्डन पैटर्न में दिया है जो कि आपके हर ड्रेसेस के साथ मैच होने वाला है। मेरे साइज़ इसमें बहुत ज़्यादा परफेक्ट गया था।
तो चलिए मैं इसको पहन के बता रही हूँ आपको। और आज का हॉल वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो दिल से लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि हमारा लाइट वेट मेकअप कैसा रहा। और मैंने फ़र्स्ट टाइम का इस तरीके से आप लोगों से वेलेंटाइन डे मेकअप शेयर किया हुआ है। अब देखिए मैंने फुटवेयर पहना है, ये भी मेरे पैरों में अच्छा जा रहा था। एक मेरा बिछिया गुम गया, मुझे अभी पता चला जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। अच्छा तो परफेक्ट गया था, मुझे लगता है नौ नंबर, और नौ नंबर ही रिसीव हुआ था, बिल्कुल परफेक्ट गया था।
अच्छा, साथ में एक प्रोडक्ट आप लोगों से और शेयर करना चाहती हूँ, जो कि मैंने ये भी अमेज़ोन से बाई की हुई है। और सारे प्रोडक्ट जो आज के हैं वो अमेज़ोन से ही बाई किए हुए वाले हैं। तो मैंने ये एक स्मार्ट सी कुर्ती मंगवाई है, जो कि कलर फैब्रिक बहुत अच्छा है और ये कलर भी आई थिंक सब पर जाने वाला है। काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट कपड़ा है। अगर मैं इसकी सी फ्लेक्स की बात करूँ तो ये बहुत अच्छा सी फ्लेक्स है इसका। और अगर मैं इसकी स्किन की बात करूँ तो बहुत अच्छी स्ट्रेचेबल है। गला आपको गोल गले शेप में मिल जाएगा। और मेरा साइज़ था ये Medium साइज़, मैंने वो साइज़ मंगाए थे, आपको अपने साइज़ का भी मिल जाएगा। और ये एक स्मार्ट सा लुक देता है इस कुर्ती में, ये देखिए अच्छी तो लग रही है ना। चलिए अब मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.
इस वैलेंटाइन डे आप बिल्कुल भी ना भूलें किसी की गिफ्ट करने के लिए। और मेरा डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर चेक करिएगा, बहुत मेहनत लगती है क्योंकि एक वीडियो को तैयार करने में, मेकअप करने में, तो उसके लिए आप एक लाइक ज़रूर करिएगा। और अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर सकते हैं। चलिए बाय बाय, हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।